डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कन्या यानी कि Virgo के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है कन्या के लिए आने वाले तीन महीनों के त्रिमासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला नब्बे दिनों का समय, क्या क्या प्रमुख बदलाव होंगे आपके जीवन में। मेरे चैनल पर विस्तृत रूप से मासिक राशिफल तो आते ही हैं। ये जो त्रिमासिक राशिफल होता है इसको बनाने का औचित्य ये है कि आने वाले नब्बे दिनों में क्या क्या प्रमुख बदलाव हो सकते हैं उसकी एक जानकारी मात्र आपको दी जाए और थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन भी दिया जाए। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा जिनके करने से सकारात्मकता की वृद्धि होगी। कहाँ से देखिए राशिफल, हर बार समझाने का प्रयास होता है कि लग्न राशि और चंद्र राशि टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। राशिफल केवल ग्रहों की गोचरीय स्थिति पर आधारित एक सामान्य विश्लेषण होता है। मेरे हिसाब से अगर आपको अपना लग्न कंफर्म है, आप वहाँ से अपने राशिफल को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको रिलेटेबल रिजल्ट मिलेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण राशिफल का कन्या के लिए जुलाई के महीने के। जुलाई का महीना बहुत बदलाव लेकर आने वाला है। जुलाई का महीना सबसे पहले तो जो चीज़ उभर कर सामने आती है जुलाई के महीने में वह है मंगल और शनि का आमना सामना। मंगल और शनि इस महीने समसप्तक में होंगे, क्योंकि मंगल का तीस जून को ही राशि परिवर्तन हो गया होगा और वो सिंह में प्रवेश कर जाएंगे और शनि वक्री होकर कुंभ में बैठे हैं, आमने सामने दोनों पड़ते हैं। इन दोनों का जब आमना सामना होता है तो ये जिन भावों में बैठकर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं वहाँ पर एक सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह के रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अब शनि छठे में बैठे हैं, मंगल बारहवें में, सकारात्मक प्रभाव क्या हो सकता है? एक, आपका कोई लीगल केस चल रहा था, कोई कोर्ट कचहरी का केस चल रहा था, कोई क्रिमिनल केस, कोई सिविल केस, कोई और लीगल आपका कार्य अटक रहा था, उन सबको पूर्ण करने के लिए ये दोनों ही ग्रह अच्छा प्रभाव देंगे। शनि मंगल का जब आमना सामना होता है और छठे बारहवें से होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को विदेश जाने का मौका भी मिलता है और एक तरह का उसके अंदर आकर्षण भी बढ़ता है। तो ये सारी चीज़ें अच्छी शनि मंगल के प्रभाव से हो सकती है। आ, बुरा क्या हो सकता है इन दोनों के कारण? एक तो खर्चे बहुत बढ़ेंगे, जून के अंत से ही आपको देखने को मिल जाएगा, और सेहत बिगड़ सकती है क्योंकि छठे और बारहवें घर का यहाँ पे रोल आ गया और इसके साथ ही शनि तो आठवें घर को भी देख रहे हैं, तो एक तरह से छः आठ बारह ये तीनों भाव ही यहाँ पे एक्टिवेट हो गए। तो आपको अपनी सेहत का बहुत ध्यान रखना है क्योंकि मंगल आपके लिए अष्टम घर के स्वामी हैं और बारहवें में बैठे हैं और शनि छठे घर के स्वामी होकर ही छठे में बैठे हैं। तो एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ आपके लिए हो रही है। वह चीज़ क्या है? दो विपरीत राजयोग ग्रह बना रहे हैं शनि और मंगल, और एक दूसरे को देख भी रहे हैं।
बहुत ही महत्वपूर्ण महीना है आपके लिए, क्योंकि दो क्रूर ग्रह विपरीत राजयोग बना रहे हैं और उसका ये प्रभाव हो सकता है कि आपके अरसों से अटके हुए कार्य, महीनों से अटके हुए कार्य, इवन सालों से अटके हुए कार्य इस महीने से पूर्ण हो सकते हैं। तो प्रयास कीजिएगा, ये दो ग्रह जो विपरीत राजयोग आपके लिए बना रहे हैं आपको बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट अवश्य देकर जाने वाले हैं। इस महीने के शुरुआती भाग में ही कुछ राशि परिवर्तन होंगे। जो सबसे पहला राशि परिवर्तन होगा वो होगा शुक्र महाराज का। शुक्र आपके बारहवें स्थान में आकर विराजमान हो जाएंगे अराउंड 6 जुलाई को। बारहवां स्थान शुक्र का सबसे प्रियतम स्थान है। इसके साथ ही वो नवम भाव के स्वामी हैं। बारहवें में जाएंगे तो विदेश यात्रा के योग बनाएंगे और जो लोग ऑलरेडी विदेश में सेटल्ड हैं उनके लिए भी अच्छा योग होगा। और शुक्र धन स्थान के भी स्वामी हैं और वो बारहवें घर में बैठेंगे तो जो विदेश में सब काम करते हैं, विदेश से संबंधित काम करते हैं, उनके लिए धन योग भी बन रहा है। और यहाँ पर मंगल शुक्र की युति भी है, तो ये भी बता रहा है कि जो लोग विदेश से संबंधित कुछ भी कार्य करते हैं, बिजनेस करते हैं, कुछ भी संबंध उनका आ जाता है, अर्निंग वहाँ से डिक्टेट होती है, तो उनके लिए पूरा महीना बहुत अच्छा है। और शुक्र अपने आप बारहवें घर में आकर एक कंफर्टेबल पोजीशन में हो जाएंगे। मैं कई बार बताता हूँ कि एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो बारहवें घर में सबसे कंफर्टेबल पोजीशन में है। क्यों? क्योंकि भोग के ग्रह हैं और बारहवां भाव क्या है? भोग का भाव है। तो शुक्र का बारहवें घर में गोचर, वो भी मंगल के साथ लक्ष्मी योग भी बनाता है, तो पैसा आपके पास आएगा। और शुक्र क्योंकि बारहवें घर में है, यानी कि आप ऐशो आराम की चीज़ों पर पैसा भी खर्च करेंगे, अपनी इच्छाएं भी पूरी करेंगे, जो मन में आ रहा है उसको खरीद पाएंगे। तो ये शुक्र का अच्छा है। अच्छा, बुध का इस राशि परिवर्तन भी इस महीने हो रहा है और बुध कर्क में प्रवेश कर जाएंगे। क्योंकि बुध लग्न के स्वामी हैं, उनका कर्क में जाना मतलब कि आपके लिए वो लाभ स्थान में जा रहे हैं। और इसके साथ ही वो आपके दसवें घर के स्वामी भी, यानी कि कार्य क्षेत्र में इवन अपनी पर्सनल लाइफ में वृद्धि का समय है। तो बुध का भी प्रभाव आपके लिए अच्छा है। सूर्य भी इस महीने राशि परिवर्तन करेंगे अराउंड 16 जुलाई के आसपास, और वो आपके लाभ स्थान में चले जाएंगे। अब यहाँ पर बुध आदित्य योग बन जाएगा, यानी कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है और अपनी बुद्धिमत्ता से आप कुछ पैसा भी अर्न कर सकते हैं। इस महीने का जो सबसे महत्वपूर्ण बदलाव होने वाला है वो कहीं ना कहीं महीने के अंत में आके होगा, वो होगा शुक्र महाराज का वक्री होना। आ, मैं कई बार बता चुका हूँ, ग्रहों का वक्री होना सूर्य पे आधारित होता है, लेकिन अलग अलग श्रेणी होती है। जो इनर प्लैनेट्स होते हैं बुध और शुक्र, उनका कुछ अलग एक डिग्री से होता है। जो आउटर प्लैनेट्स होते हैं मंगल, शनि और बृहस्पति, उनका कुछ अलग डिग्री से होता है। तो शुक्र इस साल वक्री हो रहे हैं तेईस जुलाई को। शुक्र क्योंकि एक नैसर्गिक शुभ ग्रह है, उनका वक्री होना चीज़ों में बदलाव लाता है। सबसे पहले तो रिलेशनशिप पर प्रभाव पड़ेगा, मैरिड लाइफ पर प्रभाव पड़ेगा और आपकी सेहत पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव अचानक से पड़ सकता है, क्योंकि आपके लिए शुक्र दूसरे घर के स्वामी हैं जो एक मारक स्थान भी है और इस टाइम पे वो लग्न के स्वामी से दूसरे घर में बैठेंगे, यानी कि सेहत आपकी अचानक से जुलाई के अंत में आकर बिगड़ सकती है। और रिलेशनशिप हो, मैरिड लाइफ हो, इवन पर्सनल संबंध हो किसी से, वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो जो महीने का अंतिम भाग है वो आपके लिए कहीं ना कहीं कुछ अप्स एंड डाउन लेकर आ सकता है। गुरु चांडाल योग आपका पूरे महीने बने रहेगा अष्टम में, तो ये एक तरह से आपको अकस्मात धन लाभ के योग देकर जा सकता है। और इसके साथ ही केतु का प्रभाव दूसरे घर में और साथ में वक्री होना शुक्र का, महीने के अंतिम भाग में अपनी वाणी पर भी बहुत नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि ऐसी कुछ चीज़ें बोलना शुरू कर देंगे जिनके कारण आपका ही नाम खराब हो सकता है। सेहत की बात करें तो इस महीने आपको हार्मोनल प्रॉब्लम, आँखों की प्रॉब्लम, दांतों की प्रॉब्लम, इन्फेक्शंस और अनसूटेबल फूड, मतलब कि जो आपको सूट नहीं करता या फूड इन्फेक्शंस, ये ज़्यादा तंग करने वाले हैं। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। करियर वाइज एक चीज़ कहूँ, क्योंकि आपका जो दसवां भाव है कहीं ना कहीं पहले सूर्य से प्रभावित होगा, बुध से प्रभावित होगा, तो इस महीने के शुरुआती भाग में ही कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा अचानक से प्राप्त हो सकता है। चलते हैं अगस्त के महीने की तरफ। अगस्त का महीना बहुत बड़े बड़े बदलाव लेके आने वाला है और बड़ा बदलाव महीने के शुरुआत में ही हो जाएगा, क्योंकि महीने के शुरुआती भाग यानी कि अराउंड सात अगस्त को शुक्र जो वक्री हुए थे जुलाई में, तेईस जुलाई को, वो पतित हो जाएंगे। पतित क्या होता है? ग्रह का गिरना पिछली राशि में। कोई ग्रह जब वक्री होता है तो उल्टा चलना शुरू कर देता है। डिपेंड करता है वो किस डिग्री पे है। अगर शुरुआती डिग्री पे ही वो वक्री हो जाता है, तीस डिग्री होती है एक राशि में, अगर शुरुआती डिग्री में ही वो वक्री हो जाता है तो पीछे जाते जाते पतित हो जाता है। वैसा ही शुक्र के साथ होगा, वो गिर जाएंगे। सिंह में आ गए थे जुलाई में, फिर दोबारा कर्क में आ जाएंगे अगस्त में। तो यहाँ पर प्रभाव आपके पूरे जीवन पर पड़ेगा, क्योंकि एक ग्रह जब पतित हो जाता है तो हर चीज़ पर उसका प्रभाव होता है, क्योंकि वो नॉर्मल सिचुएशन में नहीं है। एक तो होता है कि उल्टा चल रहा है, उल्टा भी नहीं चल रहा, वापस अपनी लय को तोड़कर पिछली राशि में गिर गया। तो जो अगस्त का महीना है, जो शुरुआती भाग है स्पेशली, यहाँ पर आपको थोड़ा बचकर रहना है। बचकर क्यों रहना है? शुक्र क्या है? शुक्र जहाँ भोग के कारक हैं, शुक्र जहाँ ऐशो आराम के कारक हैं, वहीं शुक्र माया भी है। राहु और शुक्र ये मायावी ग्रह हैं। ये व्यक्ति को माया के चक्कर में डालते हैं, ये व्यक्ति को लालच के चक्कर में डालते हैं, ये व्यक्ति को ये एहसास दिलाते हैं कि हाँ ये मुझे प्राप्त हो जाएगा बाय हुक और बाय क्रुक। और आपके लिए शुक्र पतित भी कहाँ हो रहे हैं? ग्यारहवें घर में। यानी कि लालच, वासनाएं, इच्छाएं तीव्र गति से बढ़ेंगी। और यहाँ पे बैठकर पंचम भाव को भी देखेंगे, यानी कि एक वक्री ग्रह, एक पतित ग्रह पंचम भाव को देखेगा। पंचम भाव क्या है? पंचम भाव आपके थॉट प्रोसेस का है।
मन पूरा भ्रमित हो जाएगा। तो अगस्त के महीने में आपको बहुत बच के रहना है। और शुक्र क्योंकि सप्तम से पंचम में है तो मैरिड लाइफ पर इसका नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा, एक दूसरे को बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे, दूसरे व्यक्तियों के प्रति आकर्षण दोनों ही साइड से देखने को मिलेगा, फिजिकल कंपैटिबिलिटी में प्रॉब्लम्स आएंगी। और यही शुक्र क्योंकि पंचम को भी देख रहे हैं, अर्थात रिलेशनशिप में जो लोग हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम यहाँ पे आने वाली है। तो ये जो अगस्त का महीना है, क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रह पतित हो रहे हैं, आप सभी को थोड़ा सा ध्यान देना है। जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है ग्रह का प्रभाव नकारात्मक हो या सकारात्मक हो थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन इनिशियल लेवल पर, ये मैं पतित और वक्री ग्रहों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि जब वो इनिशियली वो प्रभाव देते हैं तो बहुत तेज़ से देते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा जो समय है आपको बच के रहना है। सूर्य का हर महीने की तरह इस महीने भी राशि परिवर्तन होगा और वो सत्रह अगस्त को सिंह में आ जाएंगे। सिंह क्या है आपका बारहवां घर, तो यहाँ पर सूर्य का आना थोड़ा नकारात्मक प्रभाव आपको दे सकता है। कारण क्या है कि सूर्य इम्यूनिटी के कारक होते हैं, तो जब इम्यूनिटी का कारक एक ग्रह बारहवें घर में आकर बैठ जाता है तो व्यक्ति को हेल्थ इश्यूज होते ही हैं, और ऑलरेडी एक ग्रह पतित चल रहा है, तो आपको अगस्त के महीने में भी अपनी सेहत का बहुत ध्यान देना है। और सूर्य का बारहवें घर में आना कहीं ना कहीं व्यक्ति के खर्चे सरकारी कार्यों में बहुत बढ़ा देता है। तो अगर आपका कोई सरकारी कार्य अटक रहा था उसको जल्दी से इस महीने पूरा कर लीजिएगा, अदरवाइज़ आपको उसमें बहुत बड़ा खर्चा भी करना पड़ सकता है। इसके साथ ही सूर्य का एक अच्छा प्रभाव भी आपको दिखेगा, क्या कि वो विपरीत राजयोग बना रहे हैं। तो अब देखिए कितने ग्रह आपके लिए इस महीने विपरीत राजयोग बनाएंगे। शनि विपरीत राजयोग बनाएंगे, सूर्य विपरीत राजयोग बनाएंगे और मंगल भी 18 तारीख तक विपरीत राजयोग बनाकर बैठेंगे। तो ये भी आपके लिए एक तरह का अच्छा मौका है अपने दुश्मनों पर हावी रहने का, अपने अटके हुए कार्यों को पूर्ण करने का और जीवन को एक लय, एक गति प्राप्त करवाने का। इस महीने के अंत में एक और ग्रह वक्री हो रहा है। अब देखिए बुध वक्री हो जाएंगे अराउंड 23-24 अगस्त के आसपास। हाँ, 24 अगस्त को बुध वक्री हो जाएंगे सिंह में, जो कि आपका बारहवां घर है। शुक्र वक्री होकर पतित हो गए, शनि वक्री चल रहे हैं, और अगर वैसे हम देखें तो राहु केतु तो वैसे ही उल्टे चलते हैं, वक्री चलते हैं। तो आपके लिए इस समय पांच ग्रह वक्री होंगे। तो अगस्त का महीना बहुत अप्स एंड डाउन्स लेके आने वाला है, क्योंकि शुक्र वक्री, बुध वक्री यानी कि खर्चे बढ़ेंगे, बुध वक्री यानी कि बुद्धि भ्रमित होगी, और बारहवें घर में इतना कुछ हो रहा है यानी कि खर्चे बहुत बढ़ेंगे। तो जैसे जैसे अगस्त का अंतिम भाग आएगा सेंसिटिविटी बढ़ती जाएगी। आपको प्रयास क्या करना है कि अगस्त के अंतिम भाग में आपको धैर्य दिखाना है, आपको ज़्यादा लोगों की बातों पर विश्वास नहीं करना और अपने से काम रखना है। कार्य क्षेत्र में इसका अच्छा प्रभाव हो सकता है, क्योंकि इतने ग्रह वक्री हैं तो व्यक्ति थोड़ा सा काम के प्रति सीरियस हो जाता है और बदलाव लाने का प्रयास करता है। और सप्तम से तीसरे में इतने ग्रहों का प्रभाव होगा, यानी कि आपके एफर्ट्स का अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। अब बिजनेस के लिए भी ठीक ठाक है, लेकिन बिजनेस में खर्चे थोड़े आपके बढ़ने वाले हैं। लव लाइफ, मैरिड लाइफ दोनों के लिए महीना थोड़ा कष्टकारी अवश्य रहने वाला है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो स्टूडेंट्स विदेश जाना चाहते थे उनके लिए महीना अत्यंत शुभ रहेगा। कुछ आपके लीगल काम अटक रहे थे, डॉक्यूमेंट्स के काम अटक रहे थे, वो इस महीने पूरे हो सकते हैं। सेहत पर बहुत ध्यान दीजिएगा, मैं बताता आ रहा हूँ, इतने वक्री ग्रहों का प्रभाव है, आपके लग्न के स्वामी भी वक्री हो जाएंगे और वक्री बारहवें घर में होंगे, यानी कि महीने के अंत में अचानक से तबीयत बिगड़ सकती है। महीने के अंत में इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन, नसों की प्रॉब्लम, इंटेस्टाइन से जुड़ी प्रॉब्लम, कोई मेटाबॉलिक डिजीज़, पेनक्रियाटिक कोई डिजीज़ और रक्त विकार, ये आपको ज़्यादा इस महीने तंग करने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, सेहत को लेकर बहुत आपको सीरियस रहना है इस महीने में, स्पेशली महीने के अंत की तरफ। चलते हैं सितंबर के महीने की तरफ। और सितंबर का महीना तो बहुत बड़े बदलाव लेके आने वाला है। सबसे बड़ा बदलाव क्या होगा उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि आपके लग्न पर किस ग्रह का सबसे ज़्यादा प्रभाव रहेगा। देखिए, जून अगस्त के अंतिम भाग में मंगल आपके लग्न में आ जाएंगे, तो इस पूरे महीने मंगल का आपके लग्न पर प्रभाव रहेगा। और मंगल क्योंकि आपके लिए तीसरे घर के स्वामी हैं और अपने अपने साहस पराक्रम के कारक हैं, तो इस महीने कॉन्फिडेंस आपका बहुत रहेगा। मंगल क्योंकि अष्टम के स्वामी हैं तो अचानक से प्रॉपर्टी का लाभ, अचानक से धन का लाभ हो सकता है, लेकिन क्योंकि अष्टम के स्वामी हैं तो कोई पुराना रोग भी आ सकता है, तो थोड़ा सा मिला जुला प्रभाव है, लेकिन अधिकतम मंगल का प्रभाव आपके लग्न में अच्छा रहेगा। इस महीने चार तारीख को बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें होने वाली है। चार सितंबर को एक शुक्र जो वक्री हुए थे अगस्त जुलाई में, अगस्त में पतित हो गए थे, सितंबर में वो मार्गी हो जाएंगे, यानी कि पुनः सीधा चलने लग जाएंगे। लेकिन इसी दिन यानी कि चार सितंबर को ही देवगुरु बृहस्पति वक्री हो जाएंगे। और वक्री कब तक रहेंगे? साल के अंत तक, इकतीस दिसंबर तक। अब देखिए, वो वक्री तो हो रहे हैं, लेकिन वक्री अष्टम में हो रहे हैं और वहाँ पे राहु भी हैं। राहु तो चलते ही उल्टे हैं, राहु तो है ही वक्री। तो दो वक्री ग्रह अष्टम में, अब ये जीवन में कुछ समय के लिए अप्स एंड डाउन्स ला सकता है, यानी कि अप्स भी लाएगा, डाउन्स भी लाएगा। अप्स क्या हो सकते हैं, सकारात्मक क्या हो सकता है? अचानक से धन का लाभ, अचानक से पिताजी को लाभ, अचानक से एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का लाभ, अचानक से रुका हुआ पैसा आना। आपके लिए बृहस्पति क्योंकि चौथे और सप्तम भाव के स्वामी हैं, प्रॉपर्टी का लाभ, बिजनेस में लाभ, ये सब सकारात्मक हो सकता है। बाहर से संबंधित आपका बिजनेस है उसमें लाभ, बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहते हैं उसमें लाभ। दसवें से अष्टम में दो वक्री ग्रह हैं, करियर में अचानक से पॉजिटिव बदलाव। नेगेटिव, आपके दुश्मन बहुत हावी हो जाएंगे। वह लोग जो आपसे जलन का भाव रखते हैं लेकिन प्रत्यक्ष रूप से नहीं, आपके पीठ पीछे आपका नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, वो इस महीने आपको कुछ ना कुछ हानि पहुंचाने का प्रयास करेंगे। ईर्ष्या का भाव लोगों के अंदर आपके प्रति बहुत बढ़ जाएगा, तो थोड़ा सा बच के रहेगा। इस महीने किसी पर भरोसा नहीं करना। और दोबारा सेहत का प्रभाव यहाँ पे नेगेटिव ही दिख रहा है। वैसे भी जो कन्या वाले लोग होते हैं इनकी सेहत यूजुअली ख़राब रहती है। काल पुरुष की कुंडली में छठा ही भाव है, तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चलती रहती है। बुध वैसे ही इनके जो लग्न के स्वामी है वो रोग कारक है, तो ये महीना भी कहीं ना कहीं सेहत के लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन ये जो गुरु चांडाल योग में बृहस्पति का भी वक्री होना है, ये आपके जीवन में अचानक से कुछ अच्छे बदलाव भी लेकर आ सकते हैं। लेकिन सेहत, कॉन्स्टेंटली कह रहा हूँ, सेहत अगस्त से लेकर सितंबर सेहत का बहुत ध्यान दीजिएगा। सूर्य लग्न में आ जाएंगे इस महीने। सूर्य अराउंड सत्रह, सोलह सत्रह सितंबर को आपके लग्न में आ जाएंगे और मंगल और सूर्य की युति होगी लग्न में। दोनों जो सबसे प्रतापी अथॉरिटेटिव ग्रह होते हैं उनका लग्न में आना यानी कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, करियर के लिए बहुत अच्छा है, पॉलिटिक्स में एंटर करना चाहते हैं बहुत अच्छा, अपना नाम बनाना चाहते हैं उसके लिए सितंबर का महीना बहुत अच्छा रहेगा। और इसके साथ ही बुध जो वक्री हुए थे अगस्त में, वो भी कहीं ना कहीं इस महीने के मध्य में सोलह सितंबर को मार्गी हो जाएंगे। तो वो जो वक्री ग्रहों का प्रभाव इतना सारा चल रहा था वो इस महीने कम होना शुरू हो जाएगा। ध्यान क्या देना है? ध्यान ये देना है कि शनि सूर्य षडाष्टक में आ जाएंगे, क्योंकि सूर्य जैसे ही आपके लग्न भाव में जाएंगे शनि से वो आठवें हो जाएंगे और मंगल भी शनि से आठवें चल रहे हैं। यानी कि पर्सनल लाइफ में बड़ों से कुछ वाद विवाद हो सकते हैं, ऑफिस में सीनियर से वाद विवाद हो सकते हैं। और जैसा मैंने शुरू में कहा था, आपके शत्रु, यहाँ से भी ये पता चल रहा है कि ये महीना आपके शत्रु प्रत्यक्ष हो या अप्रत्यक्ष हो आपको तंग करने का प्रयास करेंगे। तो थोड़ा सा लोगों पर भरोसा कम करना है, लोगों पर विश्वास कम करना है और जहाँ पे दिखे कि कोई व्यक्ति आपके विरुद्ध जाने का प्रयास करना है उस चीज़ का सॉल्यूशन आपको उसी टाइम निकाल लेना है। हाँ, गुस्सा इस महीने बहुत बढ़ेगा क्योंकि मंगल सूर्य अग्नि तत्व के ग्रह हैं, दोनों का ही प्रभाव लग्न पे होगा, तो गुस्सा आपका इस महीने अत्यंत बढ़ने वाला है। ये महीना एक और महत्वपूर्ण चीज़ बता रहा है, वो ये है कि राहु केतु अपने अंतिम पड़ाव की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि अक्टूबर के अंत में राशि परिवर्तन कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, केतु दूसरे घर में है, तो केतु कभी-कभी जब आते हैं किसी भाव में तो उस चीज़ को नकारात्मक स्वरूप दे देते हैं। तो जब पिछले साल यानी कि 2022 अप्रैल में आपके धन भाव में आए थे तो पैसा रुकना शुरू हुआ गया होगा, कुछ पैसा अटक गया होगा, घर में किसी को बीमारी हो गई होगी। तो यहाँ पे केतु जाते जाते आपको एक अच्छा प्रभाव दे सकते हैं, आपका रुका हुआ पैसा आ सकता है, घर में कोई बीमार चल रहा था वो व्यक्ति ठीक हो सकता है। तो ये महीना भी काफ़ी बदलाव लेकर आने वाला है। आ, हाँ, जहाँ तक सेहत की बात है मैं आपको आगाह करते आया हूँ, इस महीने भी लिवर की problem, infections, digestive disorder, BP, हड्डियों की प्रॉब्लम और इंडाइजेशन, एसिडिटी आदि ये बहुत तंग आपको करने वाला है। उपाय की बात करते हैं। ये उपाय आपको महीने के शुरुआती भाग में करना है। गणेश मंदिर में जाकर आपको गणपति जी को हलवे और लड्डू का भोग लगाना है और इसके साथ ही आपको मंदिर में कुछ गणेश चालीसा की पुस्तकें दान करनी है और उसी दिन आपको गौशाला में और किसी एनजीओ में जो वृद्ध जनों की सेवा करते हैं वहाँ पर कुछ डोनेशन करना है। तो ये उपाय आप कर लेंगे तो आपके लिए जो तीन महीने हैं सकारात्मक अवश्य जाएंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए। ओम।